Hello guys, hope you all are doing good. Welcome to my channel Toronto Diaries. तो सबसे पहले तो मैं आपको thank you कहना चाहता हूँ कि आप जो है मेरे वीडियोस जो मैं इतनी मेहनत से बनाता हूँ उसको देख रहे हैं, उनको आप लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। और जो मैंने एक वीडियो बनाया था Visitor Visa एप्लीकेशन का, उस पर मेरे पास टेन के से ज़्यादा व्यूज़ हैं। So I really thank you for that, watching that. जो मेन क्वेश्चन मेरे पास आया है वो ये है कि जो हमारा Invitation Letter है उसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन डालनी चाहिए, क्योंकि वो लेटर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये वीज़ा ऑफिसर को हेल्प करता है ये अंडरस्टैंड करने में कि वो जो है उसको कोई इनवाइट कर रहा है, उसका रीज़न क्या है, और वो जो सारी इन्फॉर्मेशन है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो उनको चाहिए वो उसमें इंक्लूड होनी चाहिए। तो वो उसमें आपने इंक्लूड करी है या नहीं करी है। तो जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि अगर आप Invitation Letter लगा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनको वीज़ा, जो भी आप, जिसके लिए भी आप वीज़ा लगा रहे हैं, अगर आप अपनी फैमिली के लिए, फ्रेंड्स के लिए वीज़ा लगा रहे हैं तो उनको वीज़ा मिल ही जाएगा, तो इसकी कोई गारंटी नहीं है। बट हाँ, invitation letter is very helpful for the visa officer. Second thing ये है कि अगर आप Invitation Letter लगा रहे हैं तो इसमें आप उनके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। मतलब let's say कि वो कोई क्राइम कर देते हैं कनाडा में आके या कुछ हो जाता है तो उसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल नहीं है। बट हाँ, आप गुडविल में आप करेक्ट इन्फॉर्मेशन दीजिए, झूठ मत बोलिए, but still you are not, you will not be held responsible. So इसमें आपकी दो कैटेगरीज हैं जिसमें आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है। पहली कैटेगरी है कि जिसको आप इनवाइट कर रहे हो आपको उसकी इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है, और दूसरी कैटेगरी है कि आपको अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि जिसके लिए आप Invitation Letter प्रिपेयर कर रहे हो उनकी आपको क्या-क्या इन्फॉर्मेशन डालनी है। सबसे पहले तो आपको उनका नाम लिखना है, और नाम भी जो है वो पूरा होना चाहिए एज पर पासपोर्ट। तो ये नहीं है कि आप उनको घर पे कुछ और बोलते हो तो आप वो नाम लिख के Invitation Letter भेज दो। तो जो भी उनका लीगल नाम है, जो पासपोर्ट में है, वो नाम यूज़ करिए। उनकी डेट ऑफ बर्थ, जो भी उनकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप मेंशन करिए। कॉन्टैक्ट डिटेल्स, तो जो अगर वो कहीं और कंट्री से आ रहे हैं, ऑब्वियसली वो कनाडा के सिटीज़न तो नहीं होंगे या पीआर पे नहीं होंगे, तो उनकी आप एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर ऐड करिए। क्या रिलेशनशिप है आपका उनका, आप उनके फ्रेंड हैं या वो आपके फैमिली मेम्बर हैं, आपके पेरेंट्स हैं या ग्रैंड पेरेंट्स हैं, what ever the relation, वो आपको लिखना है। पर्पस क्या है उनका इस ट्रिप का, तो वो घूमने आ रही हैं या आपका कोई इवेंट है, फंक्शन है, वो वो अटेंड करने आ रहे हैं। जब आप वीज़ा अप्लाई करते हो तो आपको ये भी ऑप्शन मिलता है कि आप एक से ज़्यादा Invitation Letter लगा सकते हो। तो हो सकता है कि जैसे कि वो कहीं और आके रुकेंगे या कोई और उनका जो क्लोज मेंबर है जो Invitation Letter लगा रहा है और आप अलॉन्ग साइड आप भी Invitation Letter लगा रहे हो, तो उसमें पर्पस ऑफ द विजिट आप ये कर सकते हो कि हाँ, उनका एक क्लोज फ्रेंड है या उनका फैमिली मेम्बर है जिनका एक फंक्शन है, वो आकर उनके उनके पास आ रहे हैं, तो मैं भी उनको इनवाइट करता हूँ, वो आए और मेरे से आके मिले। Apart from that, duration of the stay, तो वो कितने टाइम रुकना चाहते हैं, तो वो दो महीने, एक महीना, कितना टाइम रुकना चाहते हैं।
एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसमें कंफ्यूज होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि प्लान्स चेंज हो जाते हैं। लेट्स से कि आपने प्लान बनाया था कि क्रिसमस पे या न्यू ईयर पे आप यहाँ पे साथ बनाओगे और आपने दो महीने पहले एप्लीकेशन करी है, आपने अक्टूबर में एप्लीकेशन अप्लाई किया है फर्स्ट अक्टूबर को कि या दिसंबर दस तक मेरा वीज़ा आ जाएगा दो महीने में और उसके बाद मैं ट्रैवल करूँगा, तो मैं क्रिसमस और न्यू ईयर पे जाना चाहता हूँ। बट विद इन टू मंथ्स ऐसे बहुत सारे सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं कि आपका प्लान चेंज हो जाए। आपको अगर वीज़ा मिल जाता है तो आप उसके बाद बाद में भी ट्रैवल कर सकते हैं, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने Invitation Letter पे क्या लिखा था। उसके अलावा आपको ये चाहिए, डिटेल चाहिए कि वो जो ट्रैवल कर रहा है वो कहाँ पर स्टे करेगा, तो या तो वो होटल में स्टे करेगा या वो आपके घर पर स्टे करेगा, जो खर्चा है वो कौन उठाएगा। तो अगर जैसे आप अपने पेरेंट्स को स्पॉन्सर करते हैं तो उस केस में आप ये लिखते हैं ज़्यादातर कि that they will stay with us and we will bear all their expenses. तो उस केस में आप अपने डॉक्यूमेंट्स में आप अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट वगैरह भी शेयर करते हैं, तो ये आपको मेंशन करना है। और फिर वही जैसे जितने दिन वो स्टे करेंगे उसके अकॉर्डिंगली वो कनाडा से कब जाएंगे। तो आपका जैसे जैसे मैं अपना एग्जांपल देता हूँ कि मेरी सिस्टर यूएस में है, मैं कनाडा में हूँ, तो मैंने अपने जब पेरेंट्स का वीज़ा लगाया था तो मैंने यही लगाया था कि वो मेरी सिस्टर के पास आ रहे हैं यूएस में और वो मेरे पास विजिट करना चाहते हैं टू वीक्स के लिए। अब हम बात करते हैं सेकेंड एरिया के बारे में कि जो Invitation Letter भेज रहा है, तो जो भी जैसे आप हो गए, आप कनाडा में हैं या जो आपके फ्रेंड हैं जो कनाडा से आपको इन्वाइट कर रहे हैं, तो जो Invitation Letter भेज रहा है उसकी क्या क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो बेसिक डिटेल्स तो सेम है, कंप्लीट नाम चाहिए, डेट ऑफ बर्थ चाहिए, आपको उनका एड्रेस चाहिए, कॉन्टैक्ट डिटेल्स चाहिए, और अगर वो जॉब करते हैं तो उनका जॉब टाइटल क्या है, क्या जॉब कर रहे हैं वो वो डिटेल्स चाहिए। उसके बाद उनका यहाँ पे लीगल स्टेटस क्या है, तो ऑब्वियसली वो कनाडा में किसी ना किसी लीगल स्टेटस पे होंगे, या तो वो कैनेडियन सिटीज़न होंगे या वो पीआर पर होंगे या वो वर्क परमिट और student visa पे होंगे। तो जो भी उनका लीगल स्टेटस है उनके अकॉर्डिंगली या तो उस कैनेडियन बर्थ सर्टिफिकेट है या कैनेडियन आइडेंटिटी कार्ड है, पीआर कार्ड है, लैंडिंग पेपर्स हैं, या आपके पास वर्क परमिट और स्टडी परमिट है, तो जो भी डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट भी लगाना पड़ेगा। तो क्या करिए, एक पासपोर्ट कॉपी लगाइए, एक वो जो भी आपका लोकल स्टेटस को प्रूव करता है वो डॉक्यूमेंट लगाइए। आपके साथ आपके फैमिली में कौन कौन रहता है, अगर आप किसी को बुला रहे हैं, इनवाइट कर रहे हैं, तो आप उनका आप ये कहते हैं कि आप उसका फाइनेंशियल बेयर करेंगे। तो अगर आपने किसी किस किस को कौन कौन आपके साथ रहता है, आपके साथ स्पाउस रहते हैं या कोई और डिपेंडेंट रहते हैं। और ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप अपने पेरेंट्स या ग्रैंड पेरेंट्स का वीज़ा लगा रहे हैं, सुपर वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं। सुपर वीज़ा ऐसा होता है जिसमें वो एक बार में दो साल तक रुक जा सकते हैं। तो उस केस में आपको ये डिटेल्स देनी पड़ती है कि ऑलरेडी अगर आपने किसी को स्पॉन्सर कर रखा है, जैसे लेट्स से कि आपने अपने पेरेंट्स को स्पॉन्सर करके बुला रखा है और अब आप अपने ग्रैंड पेरेंट्स को स्पॉन्सर करके बुला रहे हैं, तो आपको ये मेंशन करना पड़ेगा कि मैंने अपने पेरेंट्स को स्पॉन्सर करके बुलाया था तो अभी वो स्पॉन्सरशिप में मेरे साथ ही रह रहे हैं, आपके ऊपर कितने डिपेंडेंट हैं, ये सारी डिटेल्स आपको उसमें मेंशन करनी पड़ेगी।
सो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो, आपको वीज़ा फर्स्ट अटैम्प्ट में मिल जाए। मैं ये वीडियोस बनाता हूँ कि जितने भी मेरे नेटवर्क को फॉलो करते हैं वो वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो उनको एक ही बार में वीज़ा आ जाना चाहिए, क्योंकि मेरा एक बार वीज़ा रिजेक्ट हुआ था तो it's really very annoying, very disturbing, बहुत एंक्शियस हो जाते हैं, बहुत नर्वसनेस हो जाती है, दोबारा क्या होगा, आएगा नहीं आएगा। और सबसे बड़ी बात है कि आपका टाइम और मनी बहुत वेस्ट होता है जब आपको सेकेंड टाइम अप्लाई करना होता है। सो ये मेक श्योर करिए कि आप सारे डॉक्यूमेंट्स प्रॉपरली अप्लाई करिए। अगर आपको लगता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में कुछ कमी है तो आप किसी इमिग्रेशन कंसल्टेंट को कंसल्ट करिए, इमिग्रेशन लॉयर को कंसल्ट करिए। Please share this video with your friends and family. Do like my channel, subscribe to my channel. Thanks for watching. Bye bye.